आज की क्लास में मैं looping statement के बारें बताने जा रहा हूँ और आज जिस loop के बारें हम discuss करेंगे वो है for loop loop ऐसे statements होते हैं जो कई बार जब तक condition satisfy होते हैं true होती है तो वो कई बार या बार बार एक्जिक्यूर होते हैं इसको एक example की help से आप समझ सकते हैं जैसे की मैंने एक for loop इस्तेमाल किया ओके for loop के इस्तेमाल किया है और यहां पर हम कोई variable ले लेते हैं या कुछ भी variable identify इस्तेमाल कर सकते हैं तो हमने यूज कर लिया x for x in ओके x कुछ भी हो सकते हैं और यहां पर हमें एक list का इस्तमाल कर रहे हैं और इसमें जो items हैं 10, 15, 20 और 25 हैं ठीक है यह list close कर दी मैंने हर एक for loop को आप colon से terminate करेंगे और जैसे आप enter करेंगे तो आपको एक indent मिलेगा ठीक है यहां पर एक block of statement होगा जो कई बार execute होगा ठीक है इस statement का मतलब आपको समझना है for x in तो x की first value 10 होगी उसके बाद x की next value 15 इसके बाद 20 और x इसके बाद 25 value होगी और हर एक value के लिए जो नीचे का statement है वो execute होगा ठीक है तो क्या statement execute करना है हमें एक print statement execute करना है और print क्या होगा x की value print हो जाएगी ठीक है तो चलिए इसके इसको run करके आपको दिखा देते हैं तो x की first value क्या है 10 उसके बाद line change होगा क्योंकि slash and print का default जो है separator है इसका 15 इसका 20 25 जो है हर एक new line में print होता जाएगा एंटर करते ही तो मैं एंटर कर दिया है एक और एंटर कर दिया तो 10 15 20 25 जो है print हो गया है और हर बार line change होगी है क्योंकि print का default behavior है कि वो हर एक element के लिए line change करेगा ठीक है अगर आपको line change नहीं करनी है तो end equal to space दे सकते हैं इसको एक बार फिर से copy किया मैं और इस बार मैंने इसमें comma करके कि एंड एंड जो है इस पेस कर रहे हैं जिसे की line change नहीं हो चली एक बार फिर सेंटर करते हैं यह देखिए 10 15 20 25 और स्पेस कर आपको ज्यादा देना है तो हम यहाँ पर ज्यादा स्पेस दे सकते हैं स्पेस बढ़ा सकते हैं जिसे की number को आसानी से identify किया जाग सके हैं तो देखिए space मैं बढ़ा रहा हूं यह देखिए थोड़ा से space ज्यादा कर दिया enter करेंगे तो आप numbers जो है clearly visible हो रहे हैं ठीक है कुछ operation perform करना है हर एक number पर त प्लेस टू कर रहा हूं हर हर element में प्लेस टू होता जाएगा जिसे 10 प्लेस टू 12 15 प्लेस टू 17 20 प्लेस टू 22 और 25 प्लेस टू 27 जो है print होगा यह देखिए मैं लास्ट में एंटर करता हूं यह देखिए 12 17 22 27 प्रिंट हो चुका है आपकी स्क्रीन के सामने तो यह था for loop कैसे काम करता था इसका explanation for loop के साथ आप range को भी की इस्तिमाल कर सकते हैं इसका कुछ हम example लेंगे कि कैसे हम range का इस्तिमाल कर सकते हैं ठीक है for loop के साथ range का इस्तिमाल कर सकते हैं जिसे की range 7 के range 5 12 इस तरह से तो range को प्योग करके हम एक प्रोग्राम बना रहे हैं कि कुछ इस तरह से आप इसको ध्यान से सुनिए फॉर यहां पर हमने एक for loop इस्तिमाल किया कर दो प्रोग्राम पर आइए कुछ भी वेरिवल हो सकता है आई एक्स भी ले सकते हैं वाई भी ले सकते हैं इन और इसकी रेंज बतानी आपको यह देखे के रेंज जो है परेंथिस के अंदर राइड में आप बताते हैं कि फ़र्स्ट इस्टार्टिंग कहा सी करनी है तो इस इस्टार्टिंग करनी है फिप्टीन से एंड कहां पर करना है एटेइन पर और बाइडिफॉल्ट इसकी स्टेमलू होती है वन तो अगर वन बाइडि Devon Board लेज़े पहले आप इसको प्रेंट करेंगे आई हैं कि वेलु क्या है ठीक है लाइन चेंज करके IQ value प्रिंट करेंगे, यह देखिए, print हो रहा है, first number क्या है, 15 print हो रहा है, second number क्या है, 16 print हो रहा है, इसके बाद 17 print हो रहा है, यह ध्यान रखेंगे, कि for में जो end value, जो 18 है, वो print नहीं होगा, उससे एक पहले की जो value है, वही print होती है, यह आपको हमेसा ध्या रखना है, जो students है, कई बार गलती करते हैं, 18 को भी print करते हैं, 18 को भी include करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है, for loop में, और इसमें हम हर एक number 15, 16, 17 के लिए हम cube calculate करेंगे, तो program में हमें थोड़ा सा change करना पढ़ेगा, copy कर लिया, और यहाँ पर cube, cube किसे निकालेंगे आप, cube निक power लगा सकते हैं, 3 की power कैसे लगाएंगे, यह, 3 की power लगाएंगे, तो हर एक number की cube निकल जाएगी, है न, यह, देखिए, 15 का cube निकला है, 3375, 16 का cube निकला 4096, 17 का cube निकला है 4913, ठीक है, अब, आप निकालेंगे square root, 1 से लेका rating तक के जो भी numbers हैं, उनका square root निकालेंगे, कैसे square root निकाल सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, तो इसके लिए आप for loop के इस्तिमाल करेंगे, ठीक है, for i in range, r, a, n, g, e range, ओके, starting number is 1, ending number is 18, लेकिन 17 तक है की cube होगा, strip value है 2, ओके, strip value को यहाँ पर आपको समझना है, कि first value होगी 1, तो second value क्या होगी, plus 2, plus 2 होगा, तो हो जाएगा, 1 plus 2, 3, 3 plus 2, 5, 5 plus 2, 7, 7 तक होगा, फिर 7 to 9, और 18 less, मतलब 18 से कम, छोटी जितनी values होगी, वही सबाएंगी, 18 को include नहीं करेंगे, अब सभी numbers का हमें square root प्रिंट करना है, तो print statement का इस्तिमाल करेंगे, print statement और I का square root कैसे निकलेंगे, इसकी जो power है, 0.5 कर देंगे, 0.5 कर देंगे, इसकी power, देखिए, सभी के square root प्रिंट हो जाएंगे, यह, 1 का square root, 3 का square root, 5 का square root, 7 का square root, 9 का square root, इसारे square root आपके सामने आचुके हैं, ठीक है, तो यह थी for loop, for loop कैसे इस्तमाल करते हैं, for loop के साथ range का कैसे इस्तमाल करते हैं, उमेद है, आपको यह वीडियो समझ में आया होगा, अगर आपको कुछ भी doubt लग रहा है, तो आप हमें comment कर सकते हैं, वीडियो को like बटन पर click करके, वीडियो को like जरूर करें, चैनल को subscribe कर लें, जिससे की वीडियो के notification आपको मिलती रहे हैं, साथ एक अच्छी python सीखने के लिए, board exam में, अच्छे marks score करने के लिए, class 11-12 में, python और computer science, SQL, programming language सीखने के लिए, आप हमारे चैनल की membership जोइन कर सकते हैं, जहां पर आपके doubts online clear के जाएंगे, हर एक doubt का वीडियो बना कर आपको भीरा जाएगा, और आप chat भी कर पाएंगे, thank you very much.